जय हिंद प्यारे साथियों, रोजगार विद अजय यूट्यूब चैनल पर आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। देखो, आज मैं इस वीडियो में बात करने वाला हूँ जो आपका PTET का पेपर होने वाला है तीन जुलाई को, तो उसके संबंध में मैं यहाँ पर बात करूँगा कि जब आप Exam center पर जाओगे एग्ज़ाम देने के लिए तो आपको एडमिट कार्ड में कौन-कौन सी चीज़ें हैं जो आपको भर के लेके जानी है। साथ ही साथ मैं यहाँ पर बात करूँगा कि Exam center पर आपको कौन-कौन सी चीज़ें लेके जानी है, कौन-कौन से आपको Documents लेके जाने हैं, आपको कैसा pen लेके जाना है, आपको कैसा आईडी प्रूफ लेके जाना है, आपको कैसी फ़ोटो लेके जानी है। साथ ही साथ मैं बात करूँगा कि आप कौन-कौन सा सामान है जो आप Exam center पर लेके जा सकते हो और कौन-कौन सा सामान है जो आप बिल्कुल भी Exam center पर नहीं लेके जा सकते। ठीक, ठीक है, बिल्कुल फुल डिटेल से यहाँ पर चर्चा करूँगा। आपके जो भी डाउट्स हैं उनको मैं कम्प्लीटली ख़त्म करने की कोशिश करूँगा। ठीक है, यदि आप अभी तक चैनल पर नए हो, आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ एक बार चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें, क्योंकि इसका पेपर एनालिसिस भी कराऊँगा मैं, फिर एक्सपेक्टेड कट ऑफ क्या जा सकती है उसके ऊपर भी मैं वीडियो लेके आऊँगा। और फिर जब आप बीएड करोगे, ठीक है, बीएड करोगे आप, तो आपका टारगेट क्या होगा, टीचर बनना। तो इस चैनल के माध्यम से पूरे भारत में जहाँ से भी टीचर से रिलेटेड वैकेंसियाँ निकलती हैं, हर एक वैकेंसी से भी मैं आपको अपडेट रखूँगा। ठीक है, तो एक बार इस चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें। अब हम बात करते हैं, ये एक एडमिट कार्ड है। ठीक है, देख लो आप पूरा पूरा एडमिट कार्ड देख सकते हैं। सबसे पहले तो आपको यहाँ पर क्या अपनी एक फ़ोटो पेस्ट करनी है, आपने अपनी एक फ़ोटो चिपकानी है, पासपोर्ट साइज़ की फ़ोटो। ठीक है, और यहाँ पर उस फ़ोटो को लगाना है सही ढंग से, गोंद की सहायता से लगाना है। पिन का यूज मत कर लेना, जिसको हम चोबा बोलते हैं ना, उसका यूज मत करना, आप गोंद की सहायता से लगाना, हल्का हल्का करके। ठीक है, यहाँ पर आपको अपना आईडी प्रूफ कि आप Exam center पर कौन सी आईडी लेके जा रहे हो। जैसे आप आधार कार्ड लेके जा रहे हो तो यहाँ पर आधार कार्ड लिख दो, आप वोटर आईडी लेके जा रहे हो यहाँ पर वोटर आईडी लिख दो, आप ड्राइविंग लाइसेंस लेके जा रहे हो यहाँ पर ड्राइविंग लाइसेंस लिख दो। उसके बाद आप जो भी ओरिजिनल Documents लेके जा रहे हो उसके यहाँ पर आपको नंबर डालने हैं। ठीक है, आप आधार कार्ड लेके गए तो आधार कार्ड नंबर लगा दो, वोटर आईडी लेके जा रहे हो वोटर आईडी नंबर लगा दो। ठीक है, आप अपनी मार्कशीट लेके जा रहे हो तो अपना मार्कशीट का आपका जो रोल नंबर है वो लगा दो। ठीक है, आपको ऐसा Documents लेके जाना है जो ओरिजिनल हो और उसमें आपका फ़ोटो हो। विदाउट फ़ोटो वाला आप अपना Documents मत लेके जाना। कोशिश करना आधार कार्ड लेके जाने की। ठीक है, ध्यान रखना आधार कार्ड में भी आपकी पूरा डेट ऑफ बर्थ होना चाहिए। आधार कार्ड नहीं है तो फिर आप अपना ड्राइविंग लाइसेंस लेके जा सकते हो, अपनी वोटर आईडी लेके साथ जा सकते हो। ठीक है, बाकी ये चीज़ नहीं है तो आप टेंथ ट्वेल्थ की मार्कशीट भी लेके जा सकते हो, ठीक है। उसके अलावा यहाँ पर आपको सिग्नेचर करने होंगे, आप अपना यहाँ पर सिग्नेचर कर लेना। बाकी ये आपके सिग्नेचर वहाँ पर होंगे, Exam center पर होंगे, और ये आपका जो Exam center पर जो आपका टीचर होगा उसके एग्जाम सिग्नेचर होंगे। तो आप अपने यहाँ पर सिग्नेचर कर देना। ध्यान रहे यहाँ पर वही सिग्नेचर करने की कोशिश करना जो सिग्नेचर आपने फॉर्म भरते समय किए थे, ठीक है ना। जो सिग्नेचर आपने फॉर्म भरते समय किए थे उन्हीं सिग्नेचरों को आपको यहाँ पर करना है, ठीक है। उसके बाद इसका बीच में से फाड़ लेना, दो भाग कर लेना इसके, एक भाग आपके पास रह जाएगा, एक भाग उनके पास चला जाएगा। साथ ही साथ यहाँ पर भी, ठीक है, ये आपकी जो नॉर्मल कंडीशन थी वो कंप्लीट हो गई। अब हम बात करते हैं, आपको मैं सारी चीज़ें हिंदी में समझाने की कोशिश करता हूँ। पीटीटी 2022 परीक्षा के लिए अग्रिम शुभकामनाएँ। कृपया अपनी परीक्षा की दिनांक 3 जुलाई 2022 रविवार समय साढ़े ग्यारह बजे से दोपहर ढाई बजे का विशेष ध्यान रखें। परीक्षा केंद्र पर प्रातः 11 बजे से पूर्व रिपोर्ट करें, ठीक है। आप Exam center पर 11 बजे से पहले पहले क्या कर लें, रिपोर्ट कर लें। साढ़े ग्यारह बजे से आपका पेपर स्टार्ट हो जाएगा। Exam center पर जो आपकी एंट्री है वो फिक्स 11 बजे बंद हो जाएगी, ठीक है। तो आपको Exam center के अंदर 11 बजे से पहले पहले प्रवेश करना है। ध्यान रखना, आप कभी ये सोच के बैठे हो कि हम साढ़े ग्यारह बजे घुस जाएंगे, नहीं, साढ़े ग्यारह बजे से तो पेपर शुरू हो जाएगा। साढ़े ग्यारह से साढ़े बारह, साढ़े बारह से साढ़े एक, साढ़े एक से साढ़े दो बजे तक तीन घंटे का आपका पेपर चलेगा। तो आपको Exam center के अंदर एंट्री ले लेनी है 11 बजे से पहले पहले। यदि आप 11 बजे के बाद में एंट्री लेना चाहोगे तो आपको किसी भी हाल में Exam center में एंट्री नहीं दी जाएगी। तो आपको ध्यान रखना है, आपको Exam center पर लगभग साढ़े दस बजे, दस बजे से लेकर साढ़े दस बजे के बीच में पहुंच जाना है Exam center पर। साढ़े दस से और दस चालीस के बीच में आपको Exam center के अंदर एंट्री ले लेनी है, ठीक है। क्योंकि आप जल्दी जाओगे, फिक्स आप 11 बजे Exam center में घुस रहे हो, आपके अंदर एक हेजिटेशन हो रही है, डर घुसा हुआ है कि पता नहीं मेरे को अंदर घुसेंगे या अंदर लेंगे या नहीं लेंगे, तो घबराहट हो रही है, ऑलरेडी घबराहट रहती है, फिर आप एक्स्ट्रा घबराहट बनाओगे तो जो आता हुआ क्वेश्चन है ना वो भी आपके गलत हो जाएंगे। तो इसलिए आपको लगभग दस चालीस के आसपास आपको Exam center के अंदर एंट्री ले लेनी है। कब तक? दस चालीस तक, ठीक है। उसके बाद अपना परी-, परीक्षा प्रवेश पत्र तथा फोटोयुक्त पहचान पत्र, आधार कार्ड, ड्राइविंग लाइसेंस, मतदान पहचान पत्र, सरकार द्वारा जारी पहचान पत्र साथ रखें। प्रवेश पत्र भर्ती, भली भांति पढ़ लें, ठीक है। तो आपको अपना एक ओरिजिनल Documents लेके जाना है, इनमें से फोटोकॉपी नहीं चलेगी, आपको ओरिजिनल लेके जाना है। ओरिजिनल आधार कार्ड या फिर ओरिजिनल ड्राइविंग लाइसेंस या ओरिजिनल वोटर आईडी, इनमें से किसी एक Documents की ओरिजिनल लेके जाना है आपको, ठीक है। फोटोकॉपी नहीं चलेगी।
परीक्षा के पश्चात प्रश्न पत्र, बुकलेट और ओएमआर सीट पर्यवेक्षक को जमा करवाएँ, ठीक है। जैसे आपका एग्जाम होगा, एग्जाम होने के बाद जब आप पूरा पेपर कर लोगे तो आपको अपना पेपर और आपको अपनी ओएमआर सीट दोनों की दोनों किसको देनी है, किसको देनी है प्यारे साथियों, जो आपका पर्यवेक्षक रहेगा, जो Exam center पर एग्जाम रूम में रहेगा, उसको दोनों की दोनों चीज़ें देनी है, ठीक है। ओ एम आर सीट हेतु काला पेन का यूज करें। ध्यान रखना, आपको ब्लू पेन नहीं यूज करना है, आपको Exam center पर ब्लैक पेन लेके जाना है। कैसा पेन लेके जाना है? ओनली ब्लैक पेन लेके जाना है, ब्लू पेन not allow है, ठीक है। अब वहाँ पर क्या है, आपको इस तरीके से चार गोले रहेंगे, इनको भरना होगा, ठीक है। तो इनको आप बिल्कुल अच्छे से डार्क कर देना, ठीक है। एक तो देखो हम इस तरीके से भरते हैं, मैं आपको भर भर के बता देता हूँ। एक तो हम ऐसे भरते हैं, एक हम ऐसे भरते हैं, ठीक है। एक हम भरते हैं कुछ इस तरीके से, ठीक है। एक हम भरते हैं कुछ इस तरीके से। ये चार तरीके हो गए भरने के, और इसको भी मैं थोड़ा ऐसे कर देता हूँ, ठीक है। ये चार तरीके हो गए हमारे इस गोले को भरने के। तो इन चारों में से यदि मैं सबसे बेस्ट बताऊँ ना तो ये वाला है। आपको इस तरीके से गोला भरना है पूरी सावधानी के साथ। गोला बिल्कुल सर्किल के अंदर अंदर ही डार्क करें, बिल्कुल भी खाली ना छोड़ें, एक से ज़्यादा गोला ना भरें। ये दो तीन चीज़ें ध्यान रखनी है, एक से ज़्यादा गोला नहीं भरना है, गोले को पूरी सावधानी के साथ भरना है। गोले का जो सर्किल है उसके अंदर अंदर ही आपको ब्लैक पेन से डार्क करना है, ठीक है। बाहर ऐसे मत निकाल देना, इसकी तरह बाहर मत निकाल देना कि आप गोले से बाहर भी भर रहे हो, नहीं भरना है, ठीक है। ये चीज़ें आपको ध्यान में रखनी है। परीक्षा केंद्र पर पारदर्शी पानी की बोतल ले जाएँ। आप पानी की बोतल ले जा सकते हैं परीक्षा सेंटर पर, लेकिन वो बोतल पारदर्शी होनी चाहिए, जिसको हम बोलते हैं जैसे दस रुपये वाली पानी की बोतल मिलती है ना, बिसलेरी वाली, या कैसी भी दस रुपये वाली बीस रुपये वाली पानी की बोतल मिलती है जो ट्रांसपेरेंसी होती है, जिसमें आर पार दिखता है, ऐसी आपको पानी की बोतल लेके जानी है। एक लीटर से ज़्यादा की आप पानी की बोतल नहीं लेके जा सकते। आधी भाव के कपड़े पहने, जो गर्ल्स हैं वो सूट पहने या टी शर्ट पहने, बॉयज़ भी टी शर्ट ही पहने, ठीक है। नीचे लोअर पहन के जाएं, सबसे बेस्ट रहेगा। वैसे भी गर्मी का मौसम है, लोअर में आप कंफर्ट फील करेंगे, या फिर सूट सलवार पहन के जाएं। जो गर्ल्स हैं वो सूट सलवार पहन लें, सूट आपका आधी बाजू का होना चाहिए, ठीक है। सलवार तो पूरी होती है। और जो बॉयज़ हैं वो टी शर्ट पहने और नीचे लोअर पहन के जाएँ। खुली हुई चप्पल, जूते नोट अलाउ हैं, जूते मत पहन के जाना, गर्ल्स भी जूते मत पहन के जाना, बॉयज़ भी मत पहन के जाना। खुली हुई चप्पल पहन के जाना, जिनको हम वैसे नहीं बोलते लखानी टाइप की चप्पलें, हवाई चप्पल बोलते हैं ना, हवाई चप्पल, उस टाइप की चप्पल पहन के जानी है। मतलब फैंसी तरीके से नहीं जाना है। वहाँ पर हमें कुछ वैसा काम नहीं करना चलो फैंसी बाबू बन के जाएं गजब तरीके से और फिर हम लड़कियाँ टाँकने का काम करें, कुछ लड़कियाँ लड़कों को देखने का काम कर रही हैं, ऐसा नहीं करना है, ठीक है ना। बेरंग ढंग का होके जाना है। सिर्फ अपनी परीक्षा सीट पर ही बैठें। ये हो गए कुछ इंस्ट्रक्शन। अब आपको देखो, कोई भी इलेक्ट्रॉनिक साधन जैसे mobile phone, Bluetooth, earphone, smart watch, ये चीज़ें नहीं लेके जानी है। स्मार्ट वॉच का मतलब है जिसमें जैसे इस टाइप की घड़ी आती है ना, जिसमें जैसे अब ये टाइम देखो, इस तरीके की घड़ी नहीं लेके जानी है आपको। घड़ी लेके जानी है कैसी, सिंपल सी घड़ी जो नॉर्मली तरीके से जिसमें सुई चलती हो, ऐसे टन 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 टन, इस तरीके से घड़ी लेके जानी है। Bluetooth, mobile phone, smartphone, earphone ये नहीं लेके जाना है आपको। पर्स, थैला, काला चश्मा ये भी ना लेके जाएं। आपको डोन बन के नहीं जाना है कि आप गूगल लगा के बैठे हुए हो, अरे नहीं नहीं, काला क्या फैंसी तो कोई चश्मा मत लेके जाना, ज़्यादा अच्छा रहेगा। खाने की कोई सामग्री मत लेके जाना, कभी चिप्स का पैकेट लेके चले जाओ। पूरी बाहों की कमीज, बंद जूते, गहने और आभूषण न पहने, ठीक है। देखो आपको कुछ भी, जैसे कुछ लड़के कड़ा पहन लेते हैं या फिर मूली वगैरह बांध के रखते हैं या गले में कुछ चैन वगैरह पहन लेते हैं, गले में कुछ गंडा वगैरह बांध लेते हैं, हाथ के ताबीज बांध लेते हैं, ऐसी कोई चीज़ नहीं पहन के जानी है। लड़कियां जो मैरिड हैं वो मंगलसूत्र वगैरह पहनती हैं। तीन घंटे के लिए आप मंगलसूत्र, मंगलसूत्र को उतार कर अपने हस्बैंड को दे देना, तीन घंटे में कोई दिक्कत नहीं होती। आपको किसी तरीके का कोई आभूषण नहीं पहन के जाना है, उसमें अंगूठी भी शामिल है, उसमें चैन भी शामिल है, उसमें नाक कान के भी शामिल है, ठीक है। आप सिंपल तरीके से रबर डाल के जाना बालों में, गर्ल्स हैं जो रबर डाल के जाना बालों में, सिंपल तरीके से जाना है, ठीक है। तो तीन घंटे के लिए आपको अपने जो भी आभूषण है, जो भी आप हाथ में बांध रखे हो, आप जो भी गले में पहन रखे हो, बॉयज़ गर्ल्स सभी को हटा देना है, ठीक है। और हाफ स्लिप में पहन के जानी है सारी सारी चीज़ें, ठीक है। कोशिश करना जो टी शर्ट है उसके कॉलर ना हो, ठीक है। किसी भी अन्य विद्यार्थी के साथ कोई भी वस्तु का आदान प्रदान ना करें, लेन देन ना करें, अफवाहों पर ध्यान न दें, अफवाह ना फैलाएं, ठीक है। ये कुछ नॉर्मल नॉर्मल सी बातें थी जो आपको ध्यान में रखनी है। इसके अलावा देखो यहाँ पर मैं बता देता हूँ आपको और क्या-क्या चीज़ें हैं। इसके अलावा देखो पेपर में नेगेटिव मार्किंग नहीं है, जितने क्वेश्चन आए सभी के सभी क्वेश्चन करके आने हैं आपको, एक भी क्वेश्चन छोड़ के नहीं आना है, एक भी क्वेश्चन छोड़ के नहीं आना है, सभी के सभी क्वेश्चन करके आने हैं। तुक्का लगाने का आपको पूरा मौका मिलेगा, तुक्का कैसे लगाएंगे इसके ऊपर मैं वीडियो बना दूंगा, ठीक है। जो क्वेश्चन आ रहा है उसको सोल्व करो, नहीं आ रहा है फिर उसमें तुक्का लगाओ। राम का नाम लेकर कभी हनुमान जी का नाम लो, कभी गणेश जी भगवान का लो, कभी सीता माता का लो, जो भी आप देव, इष्ट देवता मानते हो उसका नाम लेके लगा दो तुक्का, ठीक है। इसके अलावा आपको अपना खुद का मास्क लेके जाना है, मास्क लेके नहीं जाना, मास्क पहन के जाना है, ठीक है। और ध्यान रहे जो मेडिकल शॉप पर दस रुपये का मास्क मिलता है वो ज़्यादा बेस्ट रहेगा, उसको ले सकते हैं आप, ठीक है। और इसके अलावा आप अपनी एक पानी की बोतल लेके जा सकते हैं। और सर्टिफिकेट, जो कोविड सर्टिफिकेट है वो लेके जाएं, बिल्कुल भी ज़रूरी नहीं है। आप कोविड सर्टिफिकेट का यहाँ पर कहीं पर मेंशन नहीं किया गया है कि आपको कोविड सर्टिफिकेट लेके जाना है, ठीक है। तो आप कोविड वाला सर्टिफिकेट मत लेके जाना। चलो मैंने वैक्सीन, जो वैक्सीन वाला सर्टिफिकेट, वैक्सीन लगाने के जो डोज के जो सर्टिफिकेट है ना, वो नहीं लेके जाने आपको। यहाँ पर कहीं नहीं लिखा हुआ कि आपको वैक्सीनेशन का सर्टिफिकेट लेके जाना है, ठीक है। और ये 20 मिनट का मैंने बता दिया सारी चीज़ें, और वन आवर बिफोर, और इसके अलावा Exam center पर आपको सभी को एक साथ छोड़ा जाएगा। बुकलेट और ओएमआर सीट वहाँ जमा करा के आनी है। ओनली ब्लैक पेन लेके जाना है, ब्लैक पेन के अलावा आपको किसी तरीके का दूसरा पेन नहीं लेके जाना। और बस, और तो कुछ ऐसा है नहीं स्पेशल, जो सारी बातें थी वो मैंने आपको बता दी हैं। ओ एम आर सीट कैसे भरेंगे उसका मैं अभी एक वीडियो बना देता हूँ। जो क्वेश्चन नहीं आ रहे उनमें तुक्का कैसे लगाना है उसका मैं अभी एक वीडियो बना देता हूँ, ठीक है। तो ये सारी चीज़ें, ठीक है, तो ये सारी चीज़ें ध्यान रखनी है, ध्यान रखना है। यहाँ पर नेगेटिव मार्किंग नहीं है, no negative marking for wrong answer, तो आपको सभी के सभी क्वेश्चन करके आने हैं, ठीक है ना। ये बहुत स्पेशली तरीके से ध्यान में रखना है, आपको सभी के सभी क्वेश्चन करके आने हैं, ठीक है। तो ये वीडियो था, इसको अच्छे से देखें जिससे कि आपको सारे का सारा नॉलेज हो। तुक्का कैसे लगाएंगे इसका वीडियो बना दूंगा मैं अभी, जो क्वेश्चन नहीं आ रहे उसको कैसे करें उसका वीडियो बना दूंगा अभी मैं। ओ एम आर सीट कैसे भरें उसका वीडियो बना दूंगा मैं, ठीक है। बहुत बहुत धन्यवाद आप सभी को देखने के लिए। Thanks bye प्यारे साथियों, चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें, अपने दोस्तों के साथ शेयर करें।